एक जूनियर लेवल या स्टार्टिंग लेवल की डेटा एनालिस्ट की जॉब के लिए आपको कौन कौन से सॉफ्टवेयर जो हैं वो मास्टर करने चाहिए। तो यहाँ पे मैं लिस्ट बताता हूँ, इसको ज़रा गौर से देखिएगा। सबसे पहली चीज़, आपको स्प्रेडशीट का नॉलेज होना चाहिए। स्प्रेडशीट्स क्या होती हैं, यानी कि यार अपना वो माइक्रोसॉफ्ट का एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, और इसमें भी लेटेस्ट वर्जन जो है उसे चलाना सीखें, यानी कि office three sixty five. Second, हमारे पास स्प्रेडशीट के अंदर जो गूगल शीट्स हैं आपको ये भी चलाने आनी चाहिए। ये दो चीज़ों के ऊपर आप कमांड ज़रूर लें और इसके ऊपर कम अज़ कम एक महीना लगाएं। मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया कि कौन से कोर्सेज आपको करने चाहिए इसको मास्टर करने के लिए। नेक्स्ट जो हमारा टूल है उसको हम कहते हैं जनाबे वाला आपका क्यूरी लैंग्वेज। Query language. अब क्यूरी लैंग्वेज ही क्यों? क्योंकि जब भी आप कभी भी किसी डेटा बेस को यूज़ करते हुए आप डेटा निकालेंगे, फॉर एग्जांपल बड़ी बड़ी कंपनियां उनका डेटा डेटाबेस में स्टोर है, ठीक है, और बहुत बिलियंस की रोज़ यहाँ पे पड़ी हुई हैं, बहुत बड़ा डेटा सेट है, तो आपने इसमें से अपनी मर्जी का डेटा जब निकालना है तो इसके साथ कम्युनिकेट करना होगा। इसके साथ कम्युनिकेट करने के लिए you should know the language to ask those databases. उसको हम बोलते हैं एस क्यू एल, यानी कि structured query language. Structured query language. इससे क्या होगा, आप बड़े बड़े डेटाबेसेस के साथ कम्युनिकेट करके अपनी मर्जी का डेटा निकाल सकते हैं। और फिल्ट्रेशन और बहुत ज़्यादा डेटा की मैनिपुलेशन, डेटा की सिलेक्शन, डेटा के फिल्ट्रेशन, डेटा आपको चाहिए कौन सा, क्यों चाहिए, वो सारी चीज़ें आप एस क्यू एल के साथ सीख जाते हैं। तो एस क्यू एल जो है इसे ज़रूर मास्टर करें। अब तीसरी चीज़ की तरफ चलते हैं जो है आपका कोडिंग। कोडिंग आजकल के ज़माने में ना बहुत ज़रूरी हो गई है डेटा एनालिस्ट के लिए या डेटा साइंटिस्ट के लिए। इसकी दो इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है। आप अगर Python से स्टार्ट कर रहे हैं that's great, Python को मास्टर कर लें। इसके लिए हमने पूरा एक कोर्स बनाया दो हज़ार तेईस के अंदर, यकम जनवरी से लेके हमने दो हज़ार तेईस से स्टार्ट किया और नौ फरवरी तक, यानी कि चालीस दिन के अंदर पूरा मास्टर्स आपको एक किस्म का करवाया है Python for data science के अंदर। उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसे भी देखें। तो Python को मास्टर करें। सेकंड आपकी इंपॉर्टेंट जो लैंग्वेज है उसका नाम है जनाब आर, ठीक है, आर को भी मास्टर करें। ये भी हमने कोर्स जो है पूरा डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे जाके लिंक चेक कर सकते हैं और आप सात दिन के अंदर आर सीख सकते हैं जितना ज़रूरी है for data visualization some other things, यानी कि Python और आर जो हैं, अगर आप Python सीख जाते हैं तो आपको आर जो है वो बहुत आसानी के साथ समझ आ जाएगा, ठीक है। कोडिंग आपको आ गई। इसके बाद कोडिंग के अलावा भी आपको कुछ डेटा विजुअलाइजेशन के सॉफ्टवेयर भी सीखने चाहिए।
ठीक है। वो कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो कंपनीज हैं वो कोडिंग पे कम फोकस करती हैं, but they work on, for example एक हमारा है पावर बी आई, ये बिजनेस एनालिटिक्स के लिए यूज़ होता है। दूसरा हमारा है tableau, tab A E U, tableau. तो ये दोनों सॉफ्टवेयर में सॉफ्टवेयर में से कोई एक सीख लें तो आपको दूसरा इजीली आ जाएगा, क्योंकि ये डैशबोर्ड्स वगैरह बनाने के लिए यूज़ होता है। अब ये सारी चीज़ें तो आपको समझ आ गई, ठीक है। अब इसके अलावा कौन सी वो स्किल्स हैं जो आपको और भी मास्टर बना देंगी आपको डेटा एनालिस्ट की जॉब के लिए? उसके अंदर आती है जनाब पहली स्किल जिसका नाम है क्लाउड कंप्यूटिंग। इस पर भी मैंने एक छोटा सा कोर्स करवाया हुआ है जो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। By the way S Q L का मैं भूल गया था, sql भी हमने करवाया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक जाके देख सकते हैं, ठीक है, डिस्क्रिप्शन के अंदर। और फिर हम आगे चलते हैं जी क्लाउड कंप्यूटिंग पे। जितनी ज़रूरी है ना क्लाउड कंप्यूटिंग वो हमने सिखा दी हुई है एज ए डेटा एनालिस्ट या डेटा साइंटिस्ट आपको कितनी क्लाउड कंप्यूटिंग ज़रूरी है। तो ये वो टूल्स एंड सॉफ्टवेयर्स हैं जो आपको ज़रूरी सीखने चाहिए। अब आगे चलते हैं स्किल्स पे कि आपके पास स्किल्स कौन कौन सी होनी चाहिए, ठीक है। सबसे पहली चीज़ आपको स्टैटिस्टिक्स आनी चाहिए। दूसरी एंड इंपॉर्टेंट चीज़, आपको स्टैटिस्टिक्स के बाद बेसिक मैथमेटिक्स का पता हो, ठीक है। एंड तीसरी जो स्किल है वो आपके पास आपकी अपनी कंप्यूटेशन नॉलेज, यानी कि आपको प्रॉब्लम सॉल्वर होना पड़ेगा। जब आपने कंप्यूटर पे कोडिंग करनी है आपको बहुत ज़्यादा एरर्स आनी है and you should know how to deal with those errors. तो इस वजह से कंप्यूटेशन नॉलेज आपकी होनी चाहिए। चौथी चीज़, आपको अपनी एनालिटिकल एबिलिटीज़ को बूस्ट अप करना है, एनालिटिकल स्किल सेट को। वो आप कैसे कर सकते हैं? उसको आप सिंपली अगर आप डेटा की तरफ देख के उससे कोई अंदाज़ा लगा सकें या डिफरेंट किस्म की स्टैटिस्टिकल टेक्निक लगा के उसका लॉजिक बना सकें तो वो आपको स्किल ज़रूर सीखनी चाहिए। स्टैटिस्टिक्स की पूरी की पूरी playlist का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है। कंप्यूटेशन नॉलेज के ऊपर ज़ाहिर बात है Python और आर की जो लिस्ट है वो मैंने बता दी है। एनालिटिकल एबिलिटीज़ के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप चेस खेलना स्टार्ट कर दें रोज़ाना को बीस से तीस मिनट, और मैथमेटिक्स के ऊपर हमारा जो पूरा कोर्स है वो आने वाला है। तो अगर ये सारी स्किल सेट आपके पास है ना, जो आप तकरीबन चार से छः माह में ग्रैब कर सकते हैं, then you will see in upcoming days के किस तरीके से जॉब्स को ग्रैब करना है after having these all skills जो भी मैंने आपको बताई हैं, ठीक है। रैप अप करते हैं। टूल्स के लिए स्प्रेडशीट आपको एक पता होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा आपको क्वेरी लैंग्वेज, तीसरी कोडिंग आपको आनी चाहिए, चौथा डेटा विजुअलाइजेशन आना चाहिए, और फिर आपके पास क्लाउड कंप्यूटिंग की स्किल्स हों। फिर जो दूसरी स्किल्स हैं यानी कि जो आपकी soft and hard core skills हैं वो statistics, basic mathematics, computation knowledge जो ऊपर मैंने बता दिया, एंड then analytical abilities. इसके अलावा ज़ाहिरी बात है आपको प्रेजेंटेशन स्किल्स का भी पता होना चाहिए कि आपने प्रेजेंट कैसे करना है डाटा।
क्योंकि अगर आपने सारा काम कर लिया और आपको बताने नहीं ना आया तो वो काम सारा भाड़ में गया, समझ रहे हैं बात। तो प्रेजेंटेशन स्किल्स यानी कि कम्युनिकेशन स्किल्स आपके स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। इसके बारे में हम इंशाल्लाह ट्रेनिंग जो है वो बहुत जल्द अपलोड कर रहे हैं एंड you will see कि आप किस तरीके से ये सारी की सारी स्किल्स जो है ना सीख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।